नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। एनटीए यूजीसी नेट विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत अपनी पीवाईक्यू सीरीज में हम आज दिसंबर 2018 में हुए प्रश्न पत्र के जो 21 से 40 तक के प्रश्न हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहला इसमें जो प्रश्न है, देखिए प्रश्न प्रश्न नंबर 21, ये कहते हैं कि यूं ही मन मेरो मेरे काम को न रहियो माई, श्याम रंग हवै करी समान्यो समान रंग में। उक्त पंक्तियों में कोई गोपी या भक्त क्या कहना चाहते हैं? विकल्प हैं देखिए, श्री कृष्ण के रंग में रंग कर मेरा रंग काला हो गया है, मेरा रंग पहले से काला है इसलिए कृष्ण में रंग से मिल सका, श्री कृष्ण के रंग में रंग कर मेरा मन उन्हीं जैसा हो गया है, या फिर मेरा मन श्री कृष्ण के वश में हो गया है। तो देखिए इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछते हैं तो मैंने पहले भी आपको कहा था कि इस तरीके के प्रश्नों में एक दो विकल्प आपको बिल्कुल उठपटांग से दिखेंगे, जैसा कि यहाँ पर पहला देखने को मिल रहा है। देखिए श्री कृष्ण के रंग में रंग कर मेरा रंग काला हो गया है, ठीक है। तो किसी भी व्यक्ति का रंग किसी भी दूसरे व्यक्ति के साथ रहकर जो है काला नहीं हो सकता, तो इसलिए ये क्या है, बिल्कुल इररिलेवेंट बात जो है कही गई है, ठीक है। तो ये इसमें सही नहीं होगा। जबकि दूसरा रंग, दूसरा जो है देखिए विकल्प ये भी कहता है कि मेरा रंग पहले से काला है इसलिए कृष्ण में रंग से मिल सका, तो ये भी क्या है, गलत है। तीसरा जो विकल्प है देखिए, श्री कृष्ण के रंग में रंग कर मेरा मन उन्हीं जैसा हो गया है, तो ये बिल्कुल सही बात है कि श्री कृष्ण के रंग में मतलब उनकी भक्ति में या उनके प्रेम में वो क्या है, उनके जैसा मेरा मन उन्हीं जैसा हो गया है और मेरा मन श्री कृष्ण के वश में हो गया है। यही चीज़ें इस पंक्ति में कहने की बात कही है। तो देखिए तीन और चार इसका जो है बिल्कुल सही विकल्प होगा, विकल्प नंबर सी जो है इसका करेक्ट होगा। क्लियर है। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। इसमें कहते हैं कि सूरदास के बारे में शुक्ल द्वारा लिखित कौन से कथन सही हैं। तो देखिए मैंने प्रारंभ से ही ये बात कही है कि जो सूरदास, तुलसीदास या फिर आपके जायसी और कबीर, इनके बारे में शुक्ल या कोई अन्य जो आलोचक हैं वो क्या कहते हैं ज़रूर पूछा जाता है। यहाँ देखिए 2018 में सूरदास के बारे में पूछा गया है। तो देखिए चार पंक्तियाँ दी गई हैं, इनमें से आपने एक दो देखनी है कि कौन सी सही है या तीन सही हैं, ठीक है। तो उन्होंने विट्ठलनाथ की आज्ञा से श्रीमद् भगवत की कथा के कथा को पदों में गाया। तो इसमें यही वाला जो विकल्प है वो क्या है, गलत है, क्योंकि उन्होंने विट्ठलनाथ की आज्ञा से नहीं बल्कि अपने जो उनके गुरु थे वल्लभाचार्य, ठीक है, उन्हीं की आज्ञा से श्रीमद् भगवत की कथा को पदों में गाया था। तो पहला जिसमें नहीं है वही क्या होगा, सही होगा, ठीक है। तो देखिए विकल्प नंबर बी जो है इसका क्या होगा, करेक्ट होगा, क्योंकि बी में पहला विकल्प नहीं है, ठीक है ना। बाकी जो सारी चीज़ें हैं ये हमें सूरदास के उसमें सूरदास में मिलती हैं और ये शुक्ल ने कही हैं। हमारे हिंदी साहित्य के इतिहास में पृष्ठ संख्या एक सौ उनचास अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। जैनेन्द्र की कहानियों के पात्र हैं। तो देखिए जैनेन्द्र की कहानियों के जो पात्र हैं, मैंने पहले भी कहा था कि कहानियों के जो पात्र से प्रश्न हर बार पूछा जाता है कि कौन सा किस कहानी का पात्र है। तो जैनेन्द्र की कहानियों के पात्र जो जो हैं देखिए वो हैं शमशेर, जुलेखा और बेंजिलो। तो ये किन किन कहानियों के पात्र हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। क्लियर है? तो विकल्प नंबर ए इसका सही होगा। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं, रीतिकालीन आचार्यों को तीन श्रेणी की तीन श्रेणियां हैं। तो देखिए रीतिकालीन आचार्यों की तीन श्रेणियां हैं, ये एक बात हमें यहाँ से जानकारी मिल रही है। तो कौन कौन सी हैं ये हमने देखना है, उद्भावक है या व्याख्याता है या उद्गाता या फिर कवि और शिक्षक। तो इसमें से देखिए जहाँ पर एक, दो और चार होगा वो वाला विकल्प हमारा सही होगा, विकल्प नंबर डी। क्योंकि जो रीतिकालीन आचार्य हैं उनको तीन श्रेणी, उनकी जो तीन श्रेणियां देखिए वो हैं उद्भावक, व्याख्याता और कवि और शिक्षक। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हरिशंकर परसाई के निबंध संग्रह हैं। तो देखिए हरिशंकर परसाई के निबंध संग्रह, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, व्यंग्यात्मक शैली में इन्होंने लिखा है और व्यंग्य के लिए ही हरिशंकर परसाई जाने जाते हैं। ठीक है, तो इनकी जो निबंध संग्रह हैं देखिए, तुलसीदास चंदन घिसे, सदाचार की ताबीज और आवारा भीड़ के खतरे, तो ये तीन इनके हैं, है ना। आओ बैठ लें कुछ देर, ये किसका है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तीन चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको डिस्कस कर ली कि ये ये तीन चीज़ें जो हैं ये इनके ही निबंध संग्रह हैं, विकल्प नंबर दो, तीन और चार। तो इसका जो सी होगा देखिए वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं, रास पंचाध्यायी की विशेषताएं। तो ये वाला प्रश्न भी आपको हिंदी साहित्य का तो, का जो इतिहास है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, वहाँ पर मिल जाएंगे। वहाँ पर इन्होंने विस्तार से इसके बारे में चर्चा की हुई है, लिखा हुआ है शुक्ल जी ने कि रास पंचाध्यायी में क्या क्या चीज़ें हैं। तो रास पंचाध्यायी किसकी रचना है, यह है नंददास जी की। ठीक है ना, तो इसके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। तो आप एक बार शुक्ल जी की जो पुस्तक है उसको ज़रूर पढ़ें, वहाँ पर ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो यह रोला छंद में लिखी गई है, इसमें कृष्ण की रासलीला का विस्तार से वर्णन किया गया है और अनुप्रास आदि युक्त साहित्यिक भाषा का प्रयोग है और दुरारूढ़ कल्पना दिखाई पड़ती है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा जो पहले की तीन पंक्तियां हैं देखिए वो वाली क्या हैं, सही हैं। ठीक है, रोला छंद में है, कृष्ण की रासलीला का वर्णन है और अनुप्रास आदि युक्त साहित्यिक भाषा का प्रयोग है, लेकिन इसमें जो दुरारूढ़ कल्पना नहीं दिखाई पड़ती। ठीक है, तो तीन इसकी विशेषताएं हैं, चौथी नहीं है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, श्याम विनोदी रे मधुबनिया, अब हरि गोकुल काहे को आवही चाहत सो यौवनिया, सूरदास प्रभु तजी कामरी अब हरि भय चिकनिया। अब हरि भय चिकनिया के द्वारा सूरदास क्या कहना चाहते हैं? देखिए श्री कृष्ण चिकने घड़े हो गए हैं, श्री कृष्ण चिकने चुपड़े हो गए हैं, या श्री कृष्ण छैला हो गए हैं, श्री कृष्ण सुंदर छवि वाले हो गए हैं। तो देखिए इन पंक्तियों में क्या कहना चाह रहे हैं।
हैं, श्याम विनोदी रे मधुबनिया, ठीक है। तो इसमें देखिए विकल्प नंबर तीन और जो चार हैं वो सही होंगे। श्री कृष्ण छैला हो गए हैं, छलिया मतलब एक तरीके से, और श्री कृष्ण सुंदर छवि वाले हो गए हैं, ठीक है। चिकने चुपने और चिकने घड़े तो नहीं हो सकता, ठीक है। तो विकल्प नंबर तीन और चार क्या होगा इसका सही होगा, जो हमारा बी ऑप्शन है, ठीक है, क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, रहीम की कविता नगर शोभा की मुख्य विशेषताएं। तो देखिए जितने भी प्रश्न आ रहे हैं वो ऐसा नहीं है कि आपको टू द पॉइंट सीधा पूछ दिया गया है, आपको डीप स्टडी करनी पड़ेगी जो भी है। इस तरीके से प्रश्न 2018 में पूछा गया था, हालांकि इसके बाद थोड़े से चेंजेस आए हैं कि थोड़े से सामान्य से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर विस्तृत जो आपको प्रश्न बताए गए हैं जिसमें आपको विस्तार से पढ़ने की ज़रूरत है। यहाँ पर आप सिर्फ रचना पढ़ के नहीं चल सकते, उस रचना के अंदर क्या चीज़ें हैं वो हमें देखना पड़ेगा, उसमें कौन-कौन सी विशेषताएं झलकती हैं वो भी हमें देखना पड़ेगा। तो रहीम की कविता है देखिए नगर शोभा, ये भी हमें पता चल पड़ा इस प्रश्न से ही, और इसकी क्या-क्या विशेषताएं ये हम देख लेते हैं। इसमें नगर का संकुचित वर्णन किया गया है, या फिर इसमें वर्ण व्यवस्था के अनुसार अनेक जाति की स्त्रियों का वर्णन किया गया है, इसमें स्त्रियों को उत्कृष्ट कोटि का बताया गया है, या फिर ये स्त्रियां अपना उत्पाद बेचने का काम करती हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर एक, दो और चार। इसमें नगर का संकुचित वर्णन किया गया है और वर्ण व्यवस्था के अनुसार जाति की स्त्रियों का वर्णन है, फिर स्त्रियां अपना उत्पाद बेचने का काम करती हैं। ये है रहीम की कविता नगर शोभा की मुख्य विशेषताएं। तो विकल्प नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है देश विभाजन के प्रसंग पर आधारित उपन्यास। तो मैं समझता हूँ इस उपन इस प्रश्न को बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये वाले प्रश्न हमने बिल्कुल अच्छे से डिस्कस किए हैं। देश विभाजन के प्रसंग पर आधारित और हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं दोनों उपन्यास हैं, झूठा सच और तमस। तो एक और दो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आता है देखिए अगला प्रश्न, यंद्री की लड़बड़ा जिभा का फुहड़ा काच का जति का जति मुख का सती, जो सतपुरुष उत्तमो कथी, गोरखनाथ की दृष्टि में सच्चा साधन वही है जो संयमी हो, इंद्रिय दमन करने वाला हो या कूट भाषा बोलने वाला हो या महासुखवादी हो। तो देखिए गोरखनाथ मतलब नाथ साहित्य, वहाँ से प्रश्न पूछा गया है, तो उसके बारे में भी हमने विस्तृत अपनी क्लास की हुई है। अगर आपने वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा करके जो हमारा सेकंड यूनिट है वहाँ पर इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। नाथ साहित्य के बारे में हमने वहाँ पर विस्तार से चर्चा की हुई है। तो यहाँ पर देखिए इसका क्या मतलब है, गोरखनाथ की दृष्टि में सच्चा साधन कौन सा है। ये कहते हैं कि जो आपका देखिए विकल्प नंबर एक, जो संयमी हो और साथ ही साथ क्या हो, इंद्रिय दमन करने वाला हो, मतलब जिसने अपनी इंद्रियों को एक तरीके से क्या कर लिया हो, वश में कर लिया हो, तो वही सच्चा साधन है। तो विकल्प नंबर एक और दो इसमें क्या होगा, सही होगा। इसमें देखिए दो जगह दिया गया है हालांकि ए और डी में, ठीक है, तो ये दोनों क्या हैं, सत्य हैं। नेक्स्ट आता है फिर किन का संबंध माखनलाल चतुर्वेदी से है। तो माखनलाल चतुर्वेदी की सॉरी माखनलाल चतुर्वेदी की कौन सी रचना इसमें से हैं? ठीक है, सिपाही है, आर्द्र है, दैनिकी है या फिर पुष्प की अभिलाषा है। तो देखिए ये बहुत ही सिंपल सा साधारण सा कि इसमें से हमने देखना था कि कौन सी रचनाएं जो हैं माखनलाल चतुर्वेदी की हैं। तो पुष्प की अभिलाषा तो इनकी है ही है, ये तो बहुत सब लोगों को कॉमन सी हो जाती है कि ये तो इनकी रचना है। लेकिन इसके साथ ही साथ जो सिपाही है देखिए ये भी इन्होंने लिखा है, तो एक और चार जो है वो सही उत्तर होगा, विकल्प नंबर सी। विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित उपन्यास है वे दिन, रुकोगी नहीं राधिका, सात नदियां एक समंदर, उस शहर तक। तो देखिए विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित उपन्यास पूछा गया है, तो ये वाली बात भी हमने उस वक्त कर ली थी जब हम उपन्यास जो इकाई छः थे उसको कर रहे थे। उससे पहले ही उसके पहले ही लेक्चर में हमने ये चीज़ डिस्कस कर ली थी कि उपन्यासों से किस तरीके के प्रश्न बनते हैं, पात्र के आधार पर, पृष्ठभूमि के आधार पर, या फिर उसका मूल विषय क्या है उसके आधार पर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित उपन्यास पूछा गया। देखिए तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका एक, दो और तीन। वे दिन, रुकोगी नहीं राधिका और सात नदियाँ एक समंदर। तो ये तीनों उपन्यास क्या हैं, विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित उपन्यास हैं। ठीक है, तो इसका जो उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न है, सुमित्रानंदन पंत की निम्नलिखित कृतियों में से किन पर अरविंद दर्शन का प्रभाव पड़ा है? गुंजन, सौवर्ण, रजत शिखर या फिर ग्रामीण। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर जो आपका ए है वो, ठीक है, दो और तीन, सौवर्ण और रजत शिखर, इन पर क्या है, अरविंद दर्शन का प्रभाव पड़ा हुआ है। क्लियर है। नेक्स्ट आता है आपका निम्नलिखित में से आत्मकथाएं कौन कौन सी हैं। तो आत्मकथाएं आत्मकथाएं भी बहुत महत्वपूर्ण हैं, है ना, जो कथित गद्य के अंतर्गत आती हैं हमारी, तो उनको भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा नहीं है, बहुत कम है आत्मकथाएं, और यहाँ पर हमने देखना है कि कौन कौन सी इसमें हैं। तिरस्कृत, अपनी धरती अपने लोग, बसंत से पतझड़ तक, सहचर है समय। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा एक, दो और चार, जहाँ पर हैं। तिरस्कृत भी है, अपनी धरती अपने लोग भी हैं और सहचर है समय। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या है, सही होगा। ये किस किस की आत्मकथाएं ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट आता है फिर आपका निम्नलिखित में से कौन से प्रगतिवादी मूल्य नहीं है, या यूं कहें कि प्रगतिवाद किन चीज़ों को मानता है किन को नहीं मानता है वो भी। तो इसलिए देखिए प्रगतिवादी विशेषताएं भी आपको जरूरी है याद होना। इससे पहले हमने रीतिकालीन विशेषताओं के बारे में देखा, ठीक है। तो सारी चीज़ें क्या हैं, हमें कहीं ना कहीं अब डीप स्टडी करना ज़रूरी है। मतलब जो जो भी हमारे जितने वाद हैं, चाहे प्रगतिवाद है, प्रयोगवाद है, तो इन सब के बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए कि इनकी क्या क्या विशेषताएं हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर एक, दो और तीन, व्यष्टि चेतना, यथार्थ चेतना या फिर इतिहास बोध। तो ये तीन चीज़ें हैं जहाँ तक मुझे अपनी जानकारी के अनुसार मालूम है। अगर आपको लगता है कि इस प्रश्न का उत्तर कुछ और हो सकता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं।
नेक्स्ट आता है आपका रीतिकालीन वीर काव्य की प्रमुख विशेषताएं। तो देखिए रीति काव्य की अब प्रमुख विशेषताएं पूछी गई हैं। रासो काव्य की अपेक्षा में अधिक प्रामाणिक हैं, या फिर इसमें तत्कालीन इतिहास सुरक्षित है और इनमें चमत्कारिक वर्णन और भाषाई खिलवाड़ बहुत अधिक है। किसी वीर काव्य में फिरंगियों का भी वर्णन किया गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर देखिए एक, तीन और चार। सिर्फ इतिहास इसमें सुरक्षित नहीं है, है ना, तो दो इसमें नहीं होगा, तो एक, तीन और चार इसके सही उत्तर होंगे। ठीक है। दिग उर्झत टूटत कुटुम जुरत चतुरचित प्रीति परती गांठी दुर्जन हिये दई नई यह रीति। उपयुक्त दोहे के संबंध में कौन सा कथन सही है? ठीक है, इसमें कार्य कारण संबंध का स्वाभाविक चित्रण हुआ है, या फिर प्रेमी प्रेमिका के प्रेम का स्वाभाविक चित्रण है, या असंगति अलंकार है, या फिर विभावना अलंकार है। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो और तीन। ठीक है, डी जो है इसका सही उत्तर होगा। इसमें क्या है, प्रेमी प्रेमिका के प्रेम का स्वाभाविक चित्रण और असंगति अलंकार। ठीक है, तो असंगति अलंकार क्या होता है ये भी हम अलंकारों के बारे में जब पढ़ेंगे वहां पर इसको विस्तार से देखेंगे। आखिरी प्रश्न आज का देख लेते हैं। तनना बुनना तजियो कबीर, राम नाम लिखी लियो शरीर, मुसी मुसी रोवे कबीर की माई, ए बारी के कैसे जीव ही खुदाई। पंक्तियों में मुसी मुसी का भावार्थ क्या है? मन ही मन रोना, या सिसक सिसक कर रोना, या दहाड़ मार कर रोना, या किसी का गुण कथन करते हुए रोना। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा मुसी मुसी मतलब मन ही मन रोना और सिसक सिसक कर रोने से यहाँ पर मुसी मुसी का भावार्थ लिया गया है। तो एक और दो जो डी विकल्प है देखिए वो इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो कबीर से प्रश्न पूछा गया है, देखिए रीतिकालीन विशेषताओं से प्रश्न पूछे गए हैं, आपके प्रगतिवाद से प्रश्न पूछे गए हैं, और ऐसे प्रश्न नहीं पूछे गए हैं कि कौन सी रचना ही सिर्फ पूछी गई है, बिल्कुल हमें उनकी विशेषताओं के बारे में पूछा गया कि उस चीज़ एक किसी कविता के अंदर क्या है वो चीज़ें भी पूछी जा रही हैं। तो हर तरीके से हमें अपनी स्टडी को अब ज़्यादा निखार लाना है। एक महीना हमारे पास रह गया है, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।